हेलो दोस्तो मैं आपका दोस्त सेवक सेंग और आप देख रहे हो मिस्टर सेवक मेकैनिकल चैनल आई की दोस्तो जो वीडियो है वो है एक मेजरमेंट टेप जिसको हम एंची टेप भी बोल देते हैं इसके बारे में काफी लोगों को इसके बारे में मेरे से ज्यादा पता होगा लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए यह वाली वीडियो काफी फायदे मन होने वाली है क्या क्या इसमें हम बताएंगे आपको कि सबसे पहले जैसे यह वाला हमारे पास एक फिट का स्केल है इसमें जैसे यह लिखा गया है एक दो तीन यह निशान क्या है उपर के निशान क्या है और यह 32 तीस क्यों लिखा जाता है यह वाला और दूसरी साइड इसमें एंच और mm है mm एंच और उसके नीचे है टेप ड्रल यह सबी डिटेल हम इस वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे अगर वीडियो ज्यादा लंबी होने लगी तो हम इसके दो पार्ट मनाएंगे तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं मेजर्मेंट टेप की जिसको हम एंची टेप बोल देते हैं इसके बारे में यह दोस्तों यह है तीन M मतलब के यह तीन मेटर का एक एंची टेप है जो के बड़ियर कंपनी स्टैनली का है बलैक डेकर की कंपनी है भी ये स्टैनली में आगई उसके बाद है यह वाला पाँच मेटर का यहां पर लिखा नहीं बैसे लिखा जाता है यहां पर पाँच मेटर का दोस्तो इस किसी भी intuitive में जो आप scale है आपके पास इसमें यह जो है इसका head लगा है यह थोड़ा सा इसमें play रहती है देख सकते हो किसमें play है इसका बहुत ही खास कारण है वो क्या है मैं भी आपको बताता हूँ क्योंकि हम फीते के बारे में पूरी वीडियो बनाएंगे कई लोग क्या करते हैं कि यह जो रप्ट है इसको बिल्कुल ठोक कर इसको जाम कर देते हैं इसको जाम नहीं करना इसमें play जरूरी है इसमें play बहुत ही एक, दो, तीन, चार चार सूत को अदा एंच बोलायाता है उसके बाद पांच, शे, साथ और आठ आठ सूत हो गए एक एंच में जिसमें लिखा गया है सोला ये सोला क्यों लिखा गया है कि एक एंच में आठ सूत तो ये हो गए और जो आदे वाले निशान है ये टोटल मिलकर सोला मनेगे जैसे गिनोंगे तो येसे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौँ, तस, ग्यारण बारह, तेरह, चाओदा, पंदरह, सोला ठीक है यहां तक ये पूरे सोला हो गए अब ये सोला लिखने का क्या कारण है क्यों लिखे गए है सोला तो जहां पर देखें आप ये मेरे पास एक, शोटिक चाबी है यहां लिखा गया है नौव सोला नौव बटा सोला और इस सेड में लिखा गया है साथ बटा सोला तो जब हम साथ बटा सोला जान नौ बटा सोला देखेंगे एक्षिन में आएगे हम इसमें और इसमें अगर नौ सोला लिखा गया है तो हम देखेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौ यहां पर 9 हो गया ठीक है जी 9 हो गया तो यह सूथ कितने मने 1, 2, 3, 4 साड़े चार सूथ यह साड़े चार सूथ यहां पर हो गया ठीक है नाट बॉल्ट को लगेगी जिसका जो चूड़ी का सहज है 9, 16 है इसी तरह से 7, 16 है तो 7 का भी अगर हम देखें तो 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 तो 7 का हो गया साड़े तीन सूथ तो जो यह से यह वाला बॉल्ट है इसकी जो चूड़ी की अंदर का सहज है अंदर का सहज यह है इसका 7, 16 है मतलब कि साड़े तीन सूथ और जो बाहर का डाया है इसका वो है एक बटा दो आदा एंच तो जो इसी लिए इसी लिए यह लिखा जाता है 16 7, 16 9, 16 3, 16 जितना भी लिखा जाए तो इसकी डेटेल इसी स्केर के बैक सेड में है जहां पर मैं आपको दिखाता हूँ अभी हाँ, यह देखे 1, 16 3, 16 5, 16 7, 16 तो अगर हम किसी चीज का देख रहे हैं 16 बाली का जहां किसी चाबी पाने में लिखा गया है 16 तो हम फिर S section में आएंगे 16 बाले में चेक करने के लिए किसका साइज कितना है इसलिए यह 16 लिखा गया है इसी तरह से किसी किसी में यह 32 भी लिखा जाता है 32 32 देखना हो तो जहां पर यह देखें 32 का भी एक पूरा चार्ट बना हुआ है 17, 32, 19, 32 21, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 31, 32, 31, 32 तो आप अगर 32 बाला कुश्श देख रहे हो तो आप इस section में आ जाओ तो इसमें 32 अलग अलग निशान लगे हुए है इसमें क्या किया कि जैसे कि एक सूथ का इन्होंने चार भागों में बाट दिया इसको एक सूथ को एक, दो, तीन, चार और इसी तरह अगर इससे भी ज़्यादा और भी कुश्श बारीकी से देखना हो तो उसके बाद है 64 इसमें क्या किया कि एक सूथ को आठ भागों में बाट दिया आठ, मिल्टिप्लाई 64 हो गया ठीक है जी तो इस तरह है ये वाला 16, 32, 64 बगएदा जो भी है हमारे पास एक बोर्ड है तो इसको हम देखेंगे यहां पर स्केट रखा, बिल्कुल जीरो पर और यह देखें 3 एंच और 6 सूथ है मैं जूम करके दखाता हूँ आपको देखें 3 एंच उसके बाद 4 एंच नहीं हुआ 6 सूथ तो इस तरह से हम इसको देखेंगे 3 एंच 6 सूथ और इस सैड अगर हम देखें दूसरा सैड है तो इसमें है जहां से यह देखें जीरो है बिल्कुल और और जहां पर हम देखेंगे के 6 एंच है 7.5 सूथ है तो इस तरह से किसी भी चीज का जो मेजरमेंट है उसकी मिंती की जाती है टेप में भी आप इसकी मिंती इसी तरह से कर सकते हो 6 एंच 7.5 सूथ इसका जी साइड है अब हम बात कर रहे थे इसके हेड की के ये क्यों लूज होता इसमें प्ले क्यों है इसकी हेड की के इसमें प्ले क्यों है बाहर से ये मिंती ले रहे हो तो जो एंची टेप है वो अंदर को चला जाएगा इस तरह हैं अगर हम इसी को यहां पर लगाएंगे इस तरह से मा लेए यह अंदर है तो हाँ यह थोड़ा सा जो इसका टेप है यह आगे की तरफ चला जाएगा ऐसे बार आएगा अगर हम इसको खीचेंगे तो ये बार की तरफ आएगा अगर हम इसको आगे से रोक देंगे तो ये टेप अंदर की तरफ चला जाएगा तो ये अगर अंदर बाहर ना गया तो आपका जो मेजरमेंट है वो पूरा सही नहीं आएगा अभी देख सकते हो आपके पूरा तीन एंच शे सूथ साइज है इसका ये नीचे वाले एंच हो गए जो दूर दूर एक दो लिखा गया है और जो जहां पर ये देखें एक दो तीन चार इसको बोलते हैं सेंटी मीटर सेंटी मीटर ये एमेम का सेंटी मीटर करना हो तो उसके लिए आपको ये हवाले जो सेंटी मीटर है ये देखने पड़े है क्योंकि एक सेंटी मीटर में दस एमेम है जैसे कि एक सेंटी मीटर है इसमें दस एमेम है ये जो बड़े वाली निशान है शोटे नहीं बड़े वाले निशान ये एक एमेम पर एक निशान लगा हुआ है एक, दो, तीन, चार, पांच ये बड़ा निशान है पांच पर है जो के एच पर चार सूथ पर था आपने इस बात का ख्याल करना कि एक सेंटीमेटर में दास एमेम है और ये जो बड़े निशान है ये एक एमेम का है ये वाला एक एमेम का निशान है अगर हम सूथ में मेजरमेंट करते हैं तो इतनी बारिकी में आप नहीं डीपली जा सकते तो जैसे के यहां पर देखें आप ये आ रहा है एक सूथ, दो सूथ और अठाई सूथ और पौने तीन सूथ इस तरह है रहा है पौने तीन सूथ है अगर हम यही जो इसकी मेजरमेंट है एमेम में करते हैं तो कितना आएगा देखना आपने बिलकुल बारिकी से थोड़ी वीडियो आपको हो सकता है बोरंग लगे लेकर अगर आपने ये वीडियो देखनी तो आपको काफी काम आ सकती है अगर आपको इसके बारे में नहीं पता काफी लोग मेरे से ज़्यादा जानते हैं ऐसा भी है तो यह देखें भी यह है पाँच एमेम यहां तक शे, साथ, आठ और तकरीबन साड़े आठ एमेम बनाए साड़े आठ एमेम तो अभी हम इसको डिजिटल क्लिप पर यह देखें साड़े आठ एमेम सेम से जाया साड़े आठ एमेम तो अगर आपने कही पर भी एमेम देखने हैं आपके पास महंगे वाला यह डिजिटल क्लिपर नहीं है कोई माइक्रो मिटर नहीं है तो आप फिर इस स्केल की मदद से कहीं पर भी MM चेक कर सकते हो इस पर दोस्तों वीडियो आगे भी और बनेगी अगर आपने मुझे इसका शार्ट पॉंस दिया तो मैं आगे वीडियो इस पर जिरूर पनावगा क्योंकि पहले वीडियो बहुत लंबी हो गई है ऐसलिए आज की वीडियो हम यही पर समाप्त करते हैं आगे हम इसी तरह की और वीडियो लेकर आएंगे वीडियो देखने के लिए आपका दोस्तो बहुत बहुत थैंक यू